डाइबिटीज के मरीज रोज इन तरीकों से करे मेथी का सेवन, कंट्रोल में रहेगा बलड शुगर दोस्तों मेथी एक ऐसा मसाला है जिसे खाने के स्वाद को बढ़ाने के अलावा सेहत के लिए भी बेहद फायदिमन माना जाता है मेथी के सेवन से डाइबेटीज की समस्या को कंट्रोल कर सकते हैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सब का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सात्विक सेहत में जहां हम आपको अच्छी सेहत अच्छे जीवन्यापन और खुशाल जिन्दगी जीने के तरीकों के बारे में बात करते हैं जिससे आप रोगमुक्त रह सकें और अपने जीवन में आगे बढ़ सकें दोस्तों डाइबिटीज आज के समय की एक गंभीर समस्या में से एक है डाइबिटीज के मरीज रोजाना मेथी का सेवन कर बलड शूगर लेवल को भी कंट्रोल में रख सकते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि मेथी में प्रो बायोटिक्स गुण होते हैं इसका सेवन शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है और बैट कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद कर सकता है मेथी के दानों में अमाइनो एसिड भी होता है Amino Acid रक्त में मौजूद शुगर को तोड़ने और उसका स्तर घटाने में मदद कर सकता है ये Blood में Insulin की मात्रा को भी बढ़ाता है जिससे Diabetes के मरीजों को फायदा मिलता है Methi जिसे Fenugreek Seeds भी कहते हैं आप इसे सबजी में डाल कर भी खा सकते हैं इससे सबजी के स्वाद को भी बढ़ाने में मदद मिल सकती है इस तरह से आप इसे अपने मील का या कहें अपने खाने का हिस्सा भी बना सकते हैं Methi का इस्तेमाल आप इसे पानी में भीगो कर भी इसका सेवन कर सकते हैं रोजाना सुबह खाली पेट मेथी पानी के सेवन से बलड शुगर को कंट्रोल करने में मदद मिल सकती है तो चमच मेथी दाने को रात भर पानी में भिगो कर रखते हैं और अगली सुबह इस पानी को चान कर पी सकते हैं अगर आप मेथी को चबा कर खा सकते हैं तो ये और भी बढ़िया है डायबिटीज के मरीज सुबह खाली पेट मेथी के दानों को चबा कर खाएं और फिर पानी पिएं इससे बलड शूगर को कंट्रोल करने में मदद मिल सकती है अगर आपको मेथी से या ऐसे किसी मसाले से कोई ऐलर्जी है या कोई ऐलर्जिक रियक्शन आता है तो इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने चिकित सक से परामर्श कर लें अगर आपने इसका प्रयोग पहले कभी किया है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आपके विचार हमारे लिए बहुमोल्य हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही हम आशा करते हैं यह वीडियो आपके लिए लाबकारी हो और आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल सात्विक सेहत ताकि हम आपको प्रोटसाहित कर सकें अच्छा जीवन जीने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुब हो